Hello friends, welcome back to our channel. मैं हूं रितिका, आपके साथ शेयर कर रही हूं कुछ ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल पर अपना सपोर्ट इसी तरह से बनाए रखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। लंबे समय तक लगातार टीवी देखने से रीढ़ की हड्डी और गर्दन से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं। ज़्यादा चाय का सेवन करने से दांतों की इनेमल पर बुरा असर पड़ता है। रोज़ाना सुबह उठकर कंघी करने से बाल मजबूत होते हैं। एक चम्मच दालचीनी का उपयोग दिन में किसी भी रूप में सेवन करने से निरोगी बने रहेंगे। आधे सिर दर्द यानी अधकपारी में अगर दर्द हो तो अंगूर के रस का सेवन करें। रात और दोपहर के भोजन के बाद एक कली लहसुन की खाने से वजन तेज़ी से कम होने लगता है। सफ़ेद चने शुगर को कम करने में मदद करते हैं। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बाल झड़ना शुरू हो जाता है। काली मिर्च को पानी के साथ खाएं, बुढ़ापा जल्दी से नहीं आएगा। सूखा पुदीना शरीर पर मल लेने से शरीर के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। उबले हुए आलू खाने से हृदय स्वस्थ रहता है। सांवले रंग वाले कच्चे दूध का इस्तेमाल करें, रंग साफ हो जाएगा। आंखों के नीचे अगर काले घेरे हैं तो रोज़ाना कच्चे आलू का रस लगाकर पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दें, घेरे हट जाएंगे। अधिक पानी पीने से गुर्दे खराब नहीं होते हैं, तो जहाँ तक संभव हो दिन में अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए। गुलाब के फूल की पत्ती चबा लेने से खून की कमी दूर होती है। बाजरे की रोटी दूध के साथ खाने से खून की कमी दूर होती है। किशमिश खाने से थकावट दूर होती है। अगर भूख न लग रही हो तो अनारदाने पर काली मिर्च और नमक छिड़क कर खाएं, भूख खुल जाएगी। सूखी धनिया के तीन चार दाने चबाने से उल्टी नहीं आती है। हरी धनिया के पत्ते चबा लेने से उल्टी आनी बंद हो जाती है। तो आपके पास चाहे धनिया के दाने हों या हरी धनिया हो, दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं उल्टी को बंद करने में। आंखों की रोशनी तेज करने के लिए सौंफ का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। खीरा खाने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। पतले होने के लिए दही, लौकी, करेला, सलाद, शहद, गर्म पानी का नियमित सेवन करें, वजन तेज़ी से कम हो जाएगा। प्याज का अचार बनाकर घर में ज़रूर रखें क्योंकि इसके सेवन से खून की कमी दूर हो जाती है। अमरूद खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हैजा होने का खतरा बढ़ जाता है। गर्म दूध में केसर मिलाकर पीने से सीने की बलगम दूर हो जाती है।
गर्म दूध में हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले पिएं, जुकाम से राहत मिलती है। नींबू के रस को खुजली वाली जगह लगाने से आराम मिलता है। चुकंदर का जूस पीने से शरीर में ताजगी आती है और खून की कमी भी दूर हो जाती है। अदरक वाली चाय पीने से पाचन सुधरता है और सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है और कफ दूर होने में भी मदद मिलती है। नमक और सरसों का तेल मिलाकर दांतों की मालिश करें, दांत स्वस्थ रहेंगे। अजवाइन का पानी सुबह खाली पेट पिएं, पाचन सुधर जाएगा। काले अंगूर खाने से आपका रंग साफ होगा और चेहरे पर चमक आएगी। सूखे धनिए का चूर्ण बनाकर खाने से खांसी में आराम मिलता है। हींग को पानी में घोलकर पीने से पेट दर्द में राहत मिलती है। हींग ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में भी मदद करता है। तो हींग का इस्तेमाल किसी न किसी रूप में आपको अवश्य करना चाहिए, चाहे आप सब्जी में डालकर खा सकते हैं, यानी कि तड़का लगाकर भी खा सकते हैं हींग। और नेक्स्ट है, खाना खाने के तुरंत बाद नहाना शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। हृदय रोगियों के लिए अर्जुन की छाल को पकाकर पीने से फ़ायदा मिलता है। सफ़ेद प्याज को बालों में लगाने से बाल झड़ना बंद हो जाते हैं और बाल लंबे होते हैं। शुगर के मरीज के लिए जामुन खाना रामबाण उपाय है। तो जब भी जामुन का मौसम हो, शुगर के मरीज को जामुन ज़रूर खाना चाहिए और जामुन से बनी कुछ चीज़ें आपको साल भर के लिए स्टोर भी करनी चाहिए। सलाद को भोजन करने के आधा घंटा पहले खाएं। सुबह के समय मेडिटेशन और व्यायाम करें। अंगूठे पर तेल की मालिश करने से आंखों की रोशनी तेज हो जाती है। त्वचा के जलने पर केले को मैश करके जले हुए स्थान पर लगाएं, इससे ठंडक मिलेगी। खजूर के साथ बड़ी इलायची खाने से बूढ़ी औरत भी जवान हो जाती है। अगर आपको हमेशा बदलते मौसम में खांसी हो जाती है तो दो तीन ग्राम हल्दी को एक चम्मच शहद के साथ दिन में दो बार चाटें, खांसी रुक जाएगी। डार्क चॉकलेट खाने से गले की खराश खत्म हो जाती है। चेहरे से मेकअप उतारने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल करें। यदि कान में कीड़ा चला जाए तो कान में सरसों का तेल डाल दें, कीड़ा बाहर आ जाएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको मेरी यह बातें कैसी लगी हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही tips and tricks जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास में ही लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जब भी अपलोड करूं तो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.